हेलो फ्रेंड्स नवर्शकार मैं चंद्रकान कोटेचा आज आपके सामने फिर से एक अलंकार एक्स्ट्रा अलंकार लेके आया हूँ आपने अलंकार के कहीं लोगों के कहीं ट्यूटरियल्स देखे होगे लेकिन मैं हर एक में कुछ डिफरेंट करने की कोशिश करता हूँ आग अलंकार के अलग-अलंकार से बजाते हैं यह दिकाऊंगा यह बताऊंगा और बजा के snति करते हैं और यह करते हैं अलंकार पहले बजाए हैं फिर उस में क्या क्या यह भी देख लेते हैं यह चार स्वारों वाला जना पहिचार आलंकार है यह ताली पांच स्वार है इसको हम इन ताल में हम 140 बिट्स पर मिनिट की स्वारी बजा रहे हैं अब इसमें हम सा के बाद एक डेसर रख सकता है है सारे के बाद içडेश रख सकते हैं सारे गह कर सकते हैं यह सा के बाद एक there वाले जबता में बजाता है देखिये कैसे तो जबता में बजाता है देखिये यह जबता है तो धीं लिए लिए 10 वाइं वह इसके शैवन एक नाइप नाइप ले घुर भाहिए विए भूट ओंगेबर 2 सतफलकी कstagए डीचा को अट опятьा है लोर्म और खर्मा भूटिज साहनि अअ अब उन फाद्रभvy Extाप साहनि पानिथ अखानिद अगुटा prá्ण KaneAC अग्चा को ङहाना गडंक बर्भण साथ गُव overlayный गिन खर्मा पॉ अब इसी अलंकार को यही एक तम स्पीड में बजाएंगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा सारेगा मरेगा मापगा मापद मापद नी पाद नी सासा नी दप नी दप मधाप मगप मगरे मगरे सा तो एक प्रेस की जगा बदलके यही एक सो चालिस की स्पीड में फिर्च से हो जाएंगे दूश्रा आंदा सारेगा मरेगा मापगा मापद मापद नी पाद नी सासा नी दप नी दप मधाप मगप मगरे मगरे सा तो यह थोड़े थोड़े कॉंप्लेक्स होके जाएंगे अभी थोड़ा और आगे पढ़ते हैं सारेगा मारेगा मापागा मापाधा मापादानी पादनी सा अब थोड़ा कॉंप्लेक्शन और बढ़ाते हैं एक डेस की जगा दो डेस रखते हैं देखिए कैसे होता है अब देखिए यही सर शारे गम नहीं है सारे गम इसमें दो डेस लगाते हैं सा के बात देस रेके बात देस और गम साथ में सा रे इह तो चार ओर दो डेस्ट छे भीट और nik मां है डूखे गिटोव एसेट से वाईना ना मेंगे गिटोफर्वेट दिन्ना कुद्ना ता दोउना नाम सा रेगा मा रेगा मा पगामा इस तरह से एक तल में चाहें तो ताद्रा ताल में भी बजा सकते हैं हम एक ताल में बजा रहे हैं प्दो करना रहे उत्रieसा ऐसा टो भी बजार प्य'RE ंगा है थो प्रेश्य हुआ च karate को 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 बहुआ को और इसी है कोशिश करेंगे तो आजएगा इसमें आपकी लैकारी याने ताल का ज्ञान बहुत ही पक्का होगा अगर इस तरह ब्यालंकाराब करते रहेंगे तो आपका ताल एकदम पक्का होजएगा तुरंट पता जलेगा कि ताल कहा है हुआ कैसे बज्राइट। रेगा मां रेगा मां पाधा मां पाधा मां पाधानीपाधा मी यूशामी नपाधानीगा निगा पामाधा पामागा पामागा पामागारे मागारे साथ इस तरह से अब ठोड़ा और कॉंप्लेक्शन करते हैं चार की जगा पांच पर ले लेते हैं सारे गा मापा रे गा मापाधा तो यह सिंपल अलंकार जो है बिना डेस का वह पांच प्लस पांच दस माटना की चप्ताल बज़ता है दिन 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 अब यह सारे गमप यह पांच नॉट्स है उसके पीश में दो डेस लगा देते हैं सा रे गमप ए गमप ठा तो इस यह पांस नॉट्स और दो डेस सा याने के रूपक सात मत्रा के रूपक तामी हाते हैं कैसे बद्धान यह भी देखते हैं तिन तिन्ना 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 त नीदा पामा नीदा पामागर था पामागरे पामागरे था प्रच्ट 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 प्रच् बीदा पमागदा पमगरे पमगरे साँ ठोड़े ठोड़े ओंटे जाए के लेकिन बजाने में मजाएए गा आपका था बहुत पक्कावदा देंगा फिंगरिंग भी बहुत पक्की होगी अब और आगे बढ़ते हैं तीन डेश लगाते हैं अब पांच बीट्स के साथ 5 स्वर्क के साथ तिन डेस लगाने से 5 प्लस 3 हाथ यानन फिर से तेन ताल में हम बजा सकते हो अब देखिए इसमें हमारे अलंकार के स्वार के से सेट करते हैं सारे कम परे कम पधा कम पधनी म पदनी सान नीदा पमा नीदा पमागा धा पमागरे पमागरे साँ तो यह तीनता नाए अभी और प्रेस करते हैं सारेगा मापरेगा मापादा नीदा पमागा धापमा पमागरे पमागरे साँ अबर्याज कर दो कि दो कर दो कर दो दो अब इसी अलंकार को स्पीड बढ़ा के बढ़ाएंगे तो हमारी ताल की पकड और्ट की हो जाएंगी देखिए एक बढ़ गोसिस करते हैं सारेगा मापरेगा मापदवा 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 निमापदवा सानिदापा मापदवा निदापा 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 मापदवा निद गुड़ी, और यह है 220 की स्पिर्ट, पिर्दा में सारे गा मापरे गा मापदा गा मापदा नी मापदा नी सा सारी दार मारी दार्मादा पंगारे शा वुड़ तो इस्टरा से हम सिर्ट इसले पंगाइ नी से नी तो इस तरह से हम इस तरह के अलंकार को जितना चाहिए उतना कॉमप्लेक्स बना सकते हैं उतनी हमारी टाल की समझ पक्टी होगी ताल की स्पीड भी हम जितना चाहिए यह मैंने एक्जांपल के लिए आपको 220 रखा था आप चाहे तो 320 तक भी आगे बढ़के एकदम स्पीड में यही सब अलंकार बिजा सकते हैं बहुत सारी फिंगरिंग की एक्सरसाइज हो जाएगी बहुत मगज भी तयाब होगा और बहुत सारी ताल की समझ पकी होगी तो ताल पक्का करने के लिए यह सारे अलंकार करने जरूरी है बहुत सारे अलंकार बहुत सारे लोगों ने बताए हैं लेकिन यह एकदम डिफिकल्ट और एकदम अलग है सबसे तो यह आप जरू से करिएगा तो मैं मानता हूँ आपको अच्छे लगने होगे आप यह चैनल को जरूर से दिनेगा और हाग के सलेशन्स चरू दिनेगा मैं चंदतान कोटेशा आपका दिनेवाद करता हूँ थेंक्यू वेरी मच्छ झापके सलेशन्स चरू चापके सलेशन्स चरू और हुआ झापके लेगने होगे करता हुआ है